हेलो दोस्तो स्वागत है आपका अपने योट्यूब चैनल एफिसियंसी क्लासिस में आज हम बात करने जा रहे हैं वर्ब के बारे में जी हां दोस्तो वर्ब होता क्या है यह सब्जेक्ट क्या होता है दोस्तो इस पे हमने वीडियो बना रखी है और डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है आप चाहे तो हहां से देख सकते हैं दोस्तो subject जो काम करता है वो ही भर्ब कहलाता है subject के दोरा किया गया काम ही भर्ब कहलाता है example देखते हैं दोस्तो He writes the bicycle He subject है He काम क्या कर रहा है दोस्तो? Writes दोस्तरे example है John is playing the guitar John subject है दोस्तो John काम क्या कर रहा है? Playing Playing हो गया, वर्ब एक तिस्तरे example देखते हैं They are dancing They subject है दोस्तो ये कर रहे हैं क्या? Dancing तो dancing हो गया, भर्ब चलिए दोस्तो आगे बढ़ते हैं, जानते हैं भर्ब होते कितने तरह के हैं There are two types of verb Transitive verb and Intransitive verb Intransitive और Transitive दोस्तो, Transitive verb होता क्या है? Transitive verb needs an object Transitive verb में हमेशा object की जवरत परती है Example देखते हैं दोस्तो My mother cooks the food दोस्तो, यह cooks verb है लेकिन food object है सुनीता, likes, roses Likes, verb है, और roses, object I use, learns, his lessons दोस्तो, I use subject हो गया, learns verb और lesson, object आए दोस्तो, आगे बढ़ते हैं, जानते हैं दूसरे पाठ के तरिए Intransitive verb यह होता क्या है Intransitive verb doesn't need an object Intransitive verb में किसी भी object की जवरत नहीं होती है कुछ example देखते हैं Birds fly यहाँ पे किसी भी तरह का object नहीं है दोस्तो The helicopter landed The child whips The bell rings दोस्तो, Intransitive verb में कोई object नहीं होता I hope दोस्तो, आपको verb समझ में आ गया होगा आप वीडियो को जरूर सेयर करें और हमारे चैनल को सस्क्राइब